स्वागत है स्टूडेंट। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि the speed of a particle moving in a circle is increasing, the dot product of its acceleration and velocity is. देखो पहले एक सर्कल यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग। जैसे मान लो कि ये एक सर्कल है, ठीक है, तो ये सर्कुलर पाथ जो भी आप यहाँ पे देख रहे हैं, सपोज ये इसका रेडियस है, तो अगर कोई पार्टिकल circular motion कर रहा होता है तो उस पार्टिकल पर दो तरह के acceleration एक्ट करते हैं। एक acceleration होता है जो आपका, अ, सेंटर की तरफ लगता है, और एक acceleration होता है जो आपका टेंजेंशियल डायरेक्शन में लगता है। तो सेंटर की तरफ जो acceleration होता है इसको हम लोग रेडियल acceleration या फिर सेंट्रीपिटल acceleration कहते हैं, और इस डायरेक्शन में जो acceleration होता है टेंजेंट की तरफ उसको हम लोग टेंजेंशियल acceleration कहते हैं। तो टेंजेंशियल acceleration एक्चुअल में dv by dt को कहते हैं, मतलब rate of change of speed with respect to time. Rate of change of speed, ये भी यहाँ पे स्पीड है, स्पीड का चेंज होगा तभी जाकर के टेंजेंशियल acceleration देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए हर पॉइंट पे velocity तो चेंज हो गई। velocity दो चीज से मिलके बनता है, velocity मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन से मिलके बनता है। तो मैग्नीट्यूड अगर कांस्टेंट है तो स्पीड कांस्टेंट होगा और टेंजेंशियल acceleration zero होगा। डायरेक्शन तो कांस्टेंट होता ही नहीं है circular motion में, तो स्पीड टेंजेंशियल acceleration से यहाँ रिलेटेड होता है, ठीक है। तो स्पीड मतलब मैग्नीट्यूड अगर चेंज हो गया तभी जाकर के टेंजेंशियल acceleration का वैल्यू मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। रेडियल acceleration फिक्स होता है जिसका वैल्यू होता है वी स्क्वायर बाई आर। अगर स्पीड चेंज हो रहा है तो यहाँ पर रेडियल acceleration भी चेंज होगा, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हैं कि radial acceleration v square by R होता है। अगर हर पॉइंट पे स्पीड का वैल्यू सेम है तो यहाँ पर रेडियल acceleration भी हर जगह पे सेम होगा। तो टेंजेंट इफ अगर ऐसा हो, if A T equal to zero हो जाए, ठीक है, तो ये कहलाता है यूनिफॉर्म circular motion, क्योंकि ए आर तो कभी zero हो ही नहीं सकता, क्योंकि रेडियल acceleration ही zero हो जाएगा तो circular motion हो, हो कैसे पाएगा फिर। ये रेडियल acceleration ही तो है जो हर पॉइंट पे डायरेक्शन ऑफ पार्टिकल चेंज कर रहा है, सेंटर की तरफ पुल कर रहा है हमेशा, रेडियल acceleration, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो ये यूनिफॉर्म circular motion कहलाता है। अगर ऐसा हो कि if A T not equal to zero, A R तो ऐसे भी zero होता नहीं है, तब ये कहलाता है नॉन यूनिफॉर्म circular motion. तो इसमें क्या होगा कि सपोज करो कि ए टी का वैल्यू इस डायरेक्शन में है, ठीक है, जिस तरफ बॉडी का velocity का डायरेक्शन है, मतलब बॉडी इधर ही जा रहा है और ए टी भी डायरेक्शन में इधर ही है। तो जब इन दोनों का dot product करेंगे, ए टी डॉट velocity या इनका जो dot product होगा डायरेक्शन ऑफ velocity का और ए टी का, तो ये होगा A T into V cos theta, और थीटा हम यहाँ लेंगे zero डिग्री क्योंकि दोनों का डायरेक्शन सेम है, तो कॉस zero वन होता है, तो ये आ जाएगा ए टी इंटू वी। ये जो होगा ये positive होगा। तो अगर आपका speed of particle moving in a circle is increasing, जैसे इसी डायरेक्शन में ए टी भी है, टेंजेंशियल acceleration भी है, और इसी डायरेक्शन में पार्टिकल का velocity भी है, दैट मीन्स कि बॉडी का स्पीड जो है वो बढ़ेगा और उनका dot product क्या होगा, positive होगा। ठीक है, अगर सपोज करो कि हमारा जो फोर्स लगेगा टेंजेंशियल acceleration इस तरफ होगा और बॉडी का जो पार्टिकल का velocity वो इधर है, तो इस केस में दोनों का प्रोडक्ट negative होगा और पार्टिकल का स्पीड जो होगा डिक्रीज होगा। अगर मान लो कि ए टी और वी इन दोनों का dot product zero है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर पार्टिकल का जो भी स्पीड है वो यहाँ पर, अ, ना बढ़ेगा ना घटेगा, velocity तो वैसे भी कांस्टेंट होता नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर, अ, हम लोग समझ गए कि अगर मान लो कि ए टी और वी का जो dot product है वो positive आ रहा है, that mean speed of particle is increasing, और अगर ए टी और वी का जो dot product वो negative आ रहा है, that mean the velocity of, uh, speed of particle is decreasing. So I hope आप ये क्वेश्चन समझ पाए होंगे। Thank you.